जब रेलमंत्री रहते हुए lalu prasad yadav ने 42 पत्रकारों को दिल्ली भेज दिया था, जबकि उनका टिकट कंफर्म नहीं हो पा रहा था। सुनिए एक पत्रकार ने क्या कुछ कहा था, वो सब बातें हम बताएंगे। दरअसल एक पॉडकास्ट चल रही थी, पॉडकास्ट में माहौल क्या है एक एपिसोड आता है न्यूज 24 पे, उसे राजीव रंजन जी करते हैं। राजीव रंजन जी पॉडकास्ट में lalu prasad yadav के बारे में कुछ यादें बता रहे थे। बहुत ही वो यादें जो है वो इमोशनल है। फिलहाल हम यादों को सिलसिलेवार हम बताते हैं। राजीव रंजन जी कहते हैं कि जब जी न्यूज में था तो एक महिला मुस्लिम पत्रकार का शादी था। लगभग शादी से 3 महीने पहले रेलवे में टिकट बुक किया गया था सेकंड एसी में। बहरहाल आपको बताएं कि पहले का नियम यही होता था कि 3 महीने पहले आपको बुकिंग करवाना पड़ता था, तभी जाकर टिकट कंफर्म होती थी। आगे राजीव रंजन बताते हैं कि देखिए उस टिकट को लेकर बहुत सारी परेशानियां झेलनी पड़ी। परेशानियां ये कि उस टिकट में 42 लोगों का नाम था और 42 लोगों को दिल्ली शादी में जाना था। एक महिला पत्रकार की शादी थी, वह महिला पत्रकार मुस्लिम थी। इसके बाद जब वह चेक करती है, जब 2 दिन 3 दिन 4 दिन अब टाइम बच जाते हैं तो महिला पत्रकार चेक करती है टिकट, तो एक भी टिकट कंफर्म नहीं दिखाई देता है। फिर वह सोच में पड़ जाती है कि आखिर हमारी शादी कैसे होगी। इसके बाद राजीव रंजन कहते हैं कि हम और, और 2 पत्रकार यानी 3 पत्रकार उस समय के रेलमंत्री lalu prasad yadav से मिलने पहुंच जाते हैं। साथ में शादी का डेट वाला कार्ड लेकर जाते हैं, वही टिकट का जीरोक्स कॉपी यानी 2 कॉपी लेकर जाते हैं। lalu prasad yadav के पास जाने के बाद उस टिकट को दिखाया जाता है और शादी का कार्ड भी उन्हें दिया जाता है और कहा जाता है कि देखिए 3 महीने पहले हमने टिकट बुक कराया था, लेकिन शादी के 3 से 5 दिन बचे हैं, लेकिन अभी तक वो कंफर्म नहीं हुआ है। इस पर lalu yadav सोचते हैं और फिर अधिकारी को बुलाते हैं, रेलवे के चेयरमैन को बुलाते हैं और कहते हैं देखो जी, इन लोगों को शादी में जाना है और एक बिटिया की शादी है, थोड़ा देख लो और कंफर्म कर दो। फिर चेयरमैन की तरफ से जवाब आता है, अधिकारी की तरफ से जवाब आता है कि सर ये कंफर्म नहीं हो सकता है। फिर दोबारा जो है लालू प्रसाद कहते हैं कि देख लो, हो सके तो कंफर्म कर दो, लेकिन अधिकारी के प्रयास के बाद भी वह टिकट कंफर्म होने का नाम नहीं ले रहा था। 2 मिनट बाद lalu prasad yadav अधिकारी से कहते हैं कि उसमें 20 बोगी तो है ही, एक और बोगी जोड़ लो।
और जोड़कर इन लोगों की टिकट जो है वो कंफर्म कर दो, क्योंकि बिटिया की शादी है और इन लोगों की जानी, इन लोगों को जाना है तो रुकना नहीं चाहिए। और lalu prasad yadav के आदेश के बाद 20 बोगी वाली ट्रेन में एक बोगी एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया और उन पत्रकारों की शादी में जाने वाले 42 लोगों का टिकट जो है वो कंफर्म करा दिया गया और एक बोगी पीछे से जोड़कर सेकेंड एसी का आनंद लेते हुए सभी लोग शादी में पहुंच गए। तो lalu prasad yadav वो नेता हैं जिसे, आ, सभी नेताओं को सीख लेनी चाहिए, ऐसा कह रहे थे राजीव रंजन माहौल क्या वाले। फिलहाल राजीव रंजन की अगर बातें पूरी सुनना चाहते हैं तो राष्ट्रीय जनता दल के एक फेसबुक पेज है, उस पे जाइए, उस पॉडकास्ट को रिलीज किया गया है। बेहद ही शानदार है और बेहद ही लाजवाब है। ऐसे ही कोई lalu prasad yadav को गरीब का मसीहा नहीं कहता है, इसका बहुत सारे उदाहरण हैं। अगर आप देखोगे तो किसी भी व्यक्ति का एक पार्ट गलत और एक पार्ट सही लगातार मिलता है, लेकिन lalu prasad yadav lalu prasad yadav हैं और आज तक शायद मुझे लगता है कि वे द्वेष में नहीं रहे। भले ही टीवी चैनलों पर लगातार lalu prasad yadav की खबरें जो है 99% निगेटिव चलाई गई, लेकिन आज भी lalu prasad yadav के जो खबर चलाता है वो एक बात अपनी साथ जो है संयोग कर रखता है और उसे कहीं ना कहीं जवाब देता है, और वही एक बात lalu prasad yadav को महान बना देता है। बहरहाल आप देख रहे थे Desi News Bihar पे और मेरा नाम भजन लाल कुमार है। फेसबुक पे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब पे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।